ओरिया जंग हर हर महादेव मैं चात्नी विश्व गर्मा आप सभी का मेरी यूट्यूब चानल चात्नी विश्वा में हार्दिक स्वागत करती हूँ और उम्मीद करते हैं कि आप सभी की रक्षा बंदन की तैयारियां पूरी होट चुकी होंगी तो आप सभी का मेरी यूट्यूब चानल में बहुत बहुत स्वागत है और आप सभी को रक्षा बंदन की भाई बेहन के प्यार से रिष्टे की बहुत बहुत शुब कामना है और आप सभी का प्यार और आशिरवाद हम तक और आप दोनों के बीच में अपने भाई बैंस के बीच में अच्छा सा बना रहे महादेल से हम यही प्रात्ना करते हैं तो जैसे कि अभी आप यहाँ देख रहोगे कि मैंने यहाँ पे कुछ सर्कल सर्कल से डिजाइन बनाए हैं और यहाँ पर लिखा है बेस्ट ब्रदर जी हाँ एक बहुत ही सुन्दर सी यह चीज मैंने बनाई है और अपने भाईयों को डेडिकेट कर सकते हैं उनको स्पेशल फील करा सकते हैं चाहे तो बहने भी कर सकती हैं अपने भाईयों के लिए और भाई भी कर सकते हैं अपने बहनों के लिए तो जैसे यहाँ पर मैंने लिखा है आपो कर सकते हो तो बट यहां पे मैंने रक्षा बंदन का राखी बनाया है जैसे कि आपको यहाद देख रहाओगा थोड़ा थोड़ा तो अभी आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर किस तरीकी का यह भी सरकल सरकल सा लग रहा है पर यह सरकल नहीं रहेगा इसके अंदर पॉपल कलर ग्रीन और रेड कलर का यूश किया जैसे कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा और फिर बार यहाँ आती है हमारे बॉटल से अपने डिजाइनिंग को कम्प्लेट करने के लिए तो यहाँ पर मैंने चोटे-चोटे से डॉट को यहाँ पर ल तो मैंने यहाँ पर राखी बनाया है और राखी बनाया है तो यहाँ पर आप चाहो तो किसी का फोटो भी एड कर सकते हो उसके बाद हमने यहाँ पर अपनी छोटी-छोटी से डिजाइन को यहाँ पर एड कर दिया है अब बैस पुल्दर जो मैंने लिखा है मैंने सुचा क कि इसको भी हम कलर कर देते हैं ताकि जब हम इसमें डेजाइनिंग करें रेड़ वाले पार्ट में तो उसका कलर जो है कि इसमें ना आजा और थोड़ा सा गंदा ना हो इस वजह से जैसे कि आप लोग देखते हैं कि हम लोग जब भी डेजाइन फिल करते हैं तो बहार निकल है फिर उसको हाथ से क्लीन करना पड़ता है उसके बाद हम ग्रीन वाले पार्ट को भी बना लेते हैं और जब मेरा जो लास्ट पार्ट है इस राखी का वह है यह वाला पार्ट जो की बहुत ही जादा सुन्दर लगता है और मेरे पूरी राखी को यह कंप्लीट कर देता है आप उसका फाइनल लुक देखना और आपको समझ में आ जाएगा कि मैं आपको क्या बता रही हूं तो जैसे कि आपको यहां पे अभी से राखी का लुक आपको समझ में आने लगा होगा तो मैंने यहां पे कुछ उसकी गाटे वे बनाई है उपर नीचे की तरफ से ही जो क हमारी रंगोली अल्मोस्ट डन होने वाली है बट इसके इस रंगोली में सबसे में पार्ट है कि जो मैंने बेस ब्रदर लिखा है इसमें मैंने कुछ डिफरेंट डिजाइन बनाई है जैसे कि मैंने मोटा मोटा पहले वाइट कलर रख दिया उसके बाद चौक के हेल्फ से जो की थोड़ा सा स्क्वाइर शेप में हो उसके लिए मैंने यहाँ पर दिखे पहले मैं ऊपर खिश रही हो फिर नीचे खिश रहे हैं मतलब अपोजर डिरेक्शन में हम उसको पुश करते जा रहे हैं और उसी में यह डिजाइन हमारी निकल क्या यह पता नहीं कैसे बन ग करते हैं कि आपको यह राखी स्पेशल वाली रंगोली और राखी वाली रंगोली बहुत जादा पसंद आएगी थाइंक यू एब्रिवन मिलते हैं नेक्स पीडिए